हारु फिक्स सैमसंग स्टार ठ्रीडोस डिस्प्ले नॉट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सवागर अब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर अच्छे से जो है नहीं हो रहा है तो आपको के से फिक्स करना होगा मैं आपको दोस्तों कुछ सॉलुइशन बताऊंगा इसके रिगार्डिंग पर ठीक है आपका प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पर सॉल्फ हो सकते हैं अगर यह सोफ्वेर के रिलेटेड कोई भी प्रॉब तो यह दोस्तों एक हाड़वेर का एश्यू है तो आपको सिंप्ली टेग्निशन के पास जाके फिक्स करना होता है ठीक है लेकिन दोस्तों यहाँ पर मान लिजिए आपका स्क्रीन पे कोई भी डेमेज नहीं है फिर भी आपको इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप आपको कुछ सॉलिशन से आपे फॉलो कर लेना है उसके बाद भी दोस्तों हाड़वेर का एश्यू हो सकते हैं ठीक है तो जानने के लिए आपको वीडियो पुरा देखना है और वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क् चुरू करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आपको करना क्या है अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम आ जाते हैं आपका जो केस है दोस्तों उसको देखें ठीक है आपका जो बेक कवर है उसको रिमूफ कर दीजे और साथे साथ में दोस्तों आगर आपके स्क्रीन पे कुछ भ करके देखें अपने स्क्रीन से और स्क्रीन को थोड़ा साफ करके देखें क्योंकि दोस्तों अगर गाम वगएरा लग जाते तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं ठीक है इसक्रीन को अच्छे कपरे से एक बार साफ करके देखें उसके दोस्तों चेक करें रिश्टार्ट जाते हैं प्रोब्लेम ठीक है अगर प्रोब्लेम स्व्फ नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप जाएगे सेटिंग पर अपना शूर्ट चेक करें ठीक है अगर आपका शूरेज दोस्तों completed कॉंजूम हो चुका शूर फूल है तो अब होटी परसन या 30 परसन तो उनको भी आप डिप्लेट करें अगर बहुत सारे अप्लिकेशिन से थो उनको भी आप डिप्लेट touch का issue है ठीक है लेकिन ऐसा नहीं होते वो lagging का issue होते और hang होने के वज़े से ऐसा problem होते तो आप एक बार जरूर ये try करके देखें अगर इससे काम बन जाता ही तो ठीक है अगर इससे भी दोस्तो problem आ रहा है तो आप touch check करके देखें ठीक है अपने mobile पे touch check करके देखें उसके लिए दोस्तों आपको developer option चाहिए होगा यहाँ पे तो developer option दोस्तों मैं enable कर लेता हूँ तो दोस्तों about phone पर जाके आपको built number यहाँ पे मिल जाएगा ठीक है software information के अंदर पे तो built number पे आपको 7 बार click करना है उसके बाद mobile pattern आपको भर देना है और यह developer enabled हो चुका है ठीक है अभी developer option कहाँ पर है हमें वो search करना है तो last पे आपको मिल जाएगा तो उसमें जाए इनेबल होना चाहिए आपका developer option तो यहाँ पर हमें search करना है pointer location तो चलिए थोड़ा सा नीचे जाके search करते हैं pointer location ओके तो यहाँ पर है अभी दोस्तों आपको क्या करना है screen पे आप slide करके देखे ठीक है इस तरह के से आपको draw करके देखना है screen पे अगर touch आपका काम नहीं करते तो touch यहाँ पर stop हो जाएगा और continue नीचे से होगा ठीक है यह running पर नहीं होगा ठीक है तो आपको पतर लग जाएगा कि इस area में आपका screen पे touch problem है ठीक है यह touch issue है या फिर क्या problem है आपको यही से पतर लग जाएगा अगर आपका जो है यहाँ पर touch का issue आ जाते तो touch काफी जादा means होगा तो आप क्या कर सकते हैं touch को change भी कर सकते या फिर display चेक करवा सकते है किसी भी technician के पास जाके ठीक है तो इस तरह के से भी दोस्तों कई बार हम चेक कर सकते हैं सारी साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है software update करना है software update करने से दोस्तों आपके mobile पर काफी जारा improvement हो जाते है जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है that stability of camera has been improved as software update can include but it's not limited to device stability movement, bugs fixes ठीक है, bugs fix हो जाएगा और आपको features मिलेगा तो future improvement to perform ठीक है, तो आपके device में और भी ज्यादा यहाँ परफुमेंस अच्छा होने के लिए आपको software update दिया जाते है तो software को update करें और उसके बाद check करके देखे, दोस्तों इससे काफी आपको फाइदा होगा और आपका problems भी यहाँ पर solved हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने problem को fix कर सकते, by any chance अगर problem solve ना हो, तो जाके ही आप अपने mobile को factory reset करें उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है general management पर जाना है reset पर क्लिक करना है और factory data reset पर क्लिक करते हुए आपको reset पर डबाके mobile password भर देना है और reset कर देना है ठीक है, अगर उसके बाद भी same problem ही है तो आप किसी भी technician के पास या फिर service इंड़कर पास जाके होते उससे चेक करते तो उससे ही पता चलेगा, तो इस तरह किसे दोस्तों display screen touch problem हमें fix करना होते है उमीद करते हैं आपको ये वीडियो पसने आओगा thanks for watching